शहरों के चुनाव के बाद अब गाँव में सरकार बनने के लिए चर्चाएँ तेज हो गई हैं। गाँव की सरकार के लिए पंचायत चुनाव अब जल्द होने वाले हैं। जिला स्तर पर पंचायती चुनाव के लिए कोई निश्चित तिथि के लिए आधिकारिक सूचना जारी नहीं हुई है, लेकिन सितंबर माह में यह चुनाव हो सकते हैं, जिसके लिए पंच, सरपंच, ब्लॉक समिति व जिला परिषद के लिए संभावित उम्मीदवारों ने दौड़ धूप तेज कर दी है। लोग अपने अपने संपर्क बढ़ा रहे हैं, साथ ही गाँव में जातीय समीकरण के आधार पर भी अपनी संभावनाएँ तलाश रहे हैं। कोई नेताओं के यहाँ चक्कर लगा रहा है तो गाँव में लोगों का मन टटोल रहा है। पंचायत विभाग द्वारा भी चुनावी तैयारियाँ की जा रही हैं। 22 जुलाई को अंतिम तौर पर मतदाता सूचियों का प्रकाशन कर दिया जाएगा। इसके बाद पुरानी मतदाता सूची में कोई परिवर्तन नहीं होगा। इस बार का गाँव की सरकार का चुनाव भी रोचक हो सकता है। कई पार्टियाँ अपने चुनाव चिन्ह पर यह चुनाव लड़ सकती हैं। करीब साल भर से भी अधिक समय से गाँव में पंचायतों का कार्यकाल खत्म हो गया है। संभावित उम्मीदवार एक साल पहले आवश्यक तैयारियाँ करके थक हार कर बैठ गए थे। अब जब चुनाव की उम्मीद जगी है, एक बार फिर से इन उम्मीदवारों ने अपनी तैयारियाँ तेज कर दी हैं। दूसरी ओर सीएम मनोहर लाल ने पंचायत एवं विकास विभाग के चुनाव कराने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इन चुनाव में पिछड़ा वर्ग को आरक्षण नहीं मिलेगा। एससी व महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित की जाएँगी। पंचायत एवं विकास मंत्री देवेंद्र बबली ने यह जानकारी दी। जिला परिषद, ब्लॉक समिति एवं सरपंच का चुनाव ईवीएम मशीन व पंच का चुनाव मतपत्र से होगा। चुनाव दो चरणों में होंगे या एक साथ, यह निर्णय सरकार व आयोग लेंगे। चुनाव आयोग डीसी को लिखे पत्र में दो चरणों में चुनाव होने की संभावना जता चुका है। मतदाता सूचियों का अंतिम प्रकाशन 22 जुलाई को होना है। अगस्त के दूसरे या तीसरे सप्ताह में चुनाव कार्यक्रम घोषित कर सकता है। डीडीपीओ कंवर धमन सिंह ने कहा कि चुनाव की तिथि के संबंध में विभाग के कोई दिशा निर्देश अभी तक नहीं आए हैं। इस समय मतदाता सूची तैयार की जा रही है। 22 जुलाई को मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन होगा। सर, पंचायत चुनाव को लेकर क्या कुछ तैयारियाँ चल रही हैं?
देखो, पंचायत की वोटर लिस्ट का प्रिपरेशन का काम अब अंतिम चरण में है। क्लेम ऑब्जेक्शन सारे मांग लिए, उनको सेटल कर दिया गया है और 22 तारीख को फाइनल पब्लिकेशन करवाई जाएगी। उससे पहले प्रिंटिंग का काम शुरू करवा दिया है। नियर फ्यूचर ही ये काम ख़त्म हो जाएगा और 22 तारीख को फाइनल पब्लिकेशन कर देंगे।
जी, सीएम साहब ने मंजूरी दे दी है जैसे सितंबर में पंचायत चुनाव होने के लिए।
अभी कोई ऐसा हमारे पास ना तो पत्थर पत्थर के माध्यम से ना ही कोई अन्य के माध्यम से ये प्राप्त हुआ कि कब चुनाव होंगे, कोई शीघ्र होंगे या बाद में होंगे।
जी।
अभी कोई राइटिंग में ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन इस कार्यालय में उपलब्ध नहीं आई नहीं।
तो जो सभी तैयारियाँ हैं आपकी तरफ से पूरी हैं?
हाँ, अभी तक जैसे हमारा वोटर लिस्ट का काम था वो कंप्लीट है।